आज इस वीडियो में यह MPEV Group 5 एक्जाम के बार हम आप लोग इस वीडियो को ध्यान से दिखिए किस टौपी से कोश्चन पूचेगे थे और कौन कौन कोश्चन पूचेगे थे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप लोग इस चैनल पहली लें कुछ बगक के चले आते हैं कुछ उनल कैसे यूम्रेंट करते हैं कुछ भी उनके लिए येश चैनल बॉक कर दिया जाएगा q is कभिडियो नहीं देख पाएंगे उनके लिए आप लोग देख लीजिए, आप लोग कैसे कमेंट करते हैं, बहुत बते बहुत अच्छे हैं, जिनको सलेक्षन लेना है, वो तो बहुत अचे सिंसियर पढ़ाई करते हैं, जो लोग इधार उधर के पढ़ाई करते नहीं, बस ग्यान बारते चैनलन के निचे आते हैं, और कम गलत कमेंट करते हैं बहुत सारे वच्चे इधर उधर कमेंट कर रहा है देखने में मिल ला है तीम की दौरा बताया जा रहा है तो आप लोग अपने आपको सुधार ये आपको सिंसियर रखिए एक्जाम से प्रिपेस्टन कर रहा है तो अच्छे से किए गलत कमेंट क्या करते हैं तो चलिए वीडियो सुख करते हैं देखते हैं आज क्या पूछा गया था पहला कोश्चन है संकल लच्छमर सिंग किस खेल से संबंदित है हां की से संबंदित है आप लोग को यादखना है किसे खेल से हैं हां की से संबंदित है आप लोग को भेरी-भेर के आता है उनको इस ही कोस्टन नहीं पता रहता है और कमेंट करने आजाते हैं वे जो बच्चे अभी इक्जाम देखें आए उन्हीं से टोटल 25 जो आपके के कोश्टन आ रहे हैं तो उन्हीं से पूछा जाए कि आप लोग 25 बता जो तो पता नहीं होगा कौन कोश्टन है आप लोग इस चैनल पर कभी नहीं देख पाएंगे वीडियो नहीं चैनल आप लोग को सर्च में आएगा कि नेस्ट है को सेकेंड इस आप डूइंग बिज्ञेस में भारत की रैंकिंग कौन सी है कौन सी है 63 मद्द परदेश की रैंक फोर्थ है आप लोग को या लखना है कोना इस आप डूइंग में भारत की रैंकिंग है 63 मद्द परदेश की रैंकिंग है चोथी आप लोग को ध्यान अखना है एदि आप लोग यंपी के करेंट अपेर पढ़ना चाहते हैं इस इसके पार नोट्स नहीं है उनके लिए है क्योंकि ये करेंट अपेर से कोश्चन है एक किर्केट इक मेला कहां पर लगता है द्टिया में अछी मेंसे मेले मेला के अप लोग के पुछा जारह है आप लोग को ध्यान दीजिए मेला जितने ही मेले मद्द प्रदिस में हैं खासकर मद्द प्रदिस के जितने भी मेले हैं उसको आप ज़रूब पढ़ लीजिए पढ़ लीजिए चलिए आप लोग एक कोश्टन पूछते हैं मेले से समंदित महामनितुंजय यानि महामनितुंजय का मेला कहां पर लगता है यहनि किस डिस्टिक में लगता है उट डिस्टिक का नाम आप लोग कमेंड़ करके बताइए महामिनतुंजय का मेला मद्द प्रदेश में कहां पर लगता है आप लोग बताइए देखते हैं आप लोग तयार कैसी है Next question है Question 5 Hemophilia किस प्रिका की बीमारी है साइस कोश्चन है जेनेटिक बीमारी है जीके में पुछा गया है आप लोग को ध्यानक ना है जेनेटिक बीमारी है Hemophilia किस प्रिका की बीमारी है जेनेटिक बीमारी है Next question 6 गूरु नानक के तीन किताबों का बीमोचन किस ने किया था मानौसंसाधन वीकास मंत्री रमेश् पृक्रियाल और हर्श्यम्रत कौम्रत क बादन ने किया थ Gast आप लोग किया थ우ieran है अब मानौसंसाधन वीकास जो है मंत्रालन है इसका नाम बदल कर सिच्छा मंत्रालन कर दिया गए आप को द्धान कना व्याओ इपरेंट है अब इनको क्या कर जा है आप बात किजये के पहले तो उसको सभूर पढ़ लिजे मद्द परदेश में कौन क्या है आप लोग उसको भी देखके जाएए नेस्ट है कोश्चन नवर एट के नए चेर्मेन कौन है दिनेश कुमार खारा कौन है इनको हाल ही में अभी नौवंबर दिसम्बर में इनको नूट किया गया आप लोग करिंट परदेश में धुवा जलपरपाद किस नदी पर इस्तित है बार-बार बोला है कि नदीों से समद्धित चलपरपाद किस नदी पर इस्तित है hell रिकजामिया रहा है ये धुआ धा जो जल्व प्रपाथ है कहां पेस्तित है, किस जीले में एस्तित है, आप लोग कमेंट वाक्स हम बताईए कहां पेस्तित है आप लोग कमेंट के के बता सकते हैं निंस्ट question ten निम्न में से कौण सी नदी बंगल के खाड़ी में गिरती है चार आपसम रहा होगा उसमें से गंगा गिरती थी आप लोग या दखना है नेस्ट कोच्छन है कोच्छन 11 मड़ीपूर संगाई उस्व कब हुआ 21 से 30 नॉवंबर या महुस्व दोह जादस से प्रारम हुआ है आप लोग को बता दो सगई मैनी महुस्व से संबंदित जितने प्लेलिस्ट में आप लोग को देखने मिल जागी यहीं टोटल करेंट प्लेलिस्ट में आप लोग को देखने को मिल जाए आप लोग देख लिजिए चाहे आप लोग स्क्रॉल करके वीडियो की नीचे चले जाएंगे तो 7-8 वीडियो की नीचे आप लोग को महुस्व वा Ministry of Science and Technology की इंतरगत आता है आप लोग को ध्यान लखना है नेस्ट कोच्छन कोच्छन 13 मद्द परदेश की इस डियाई इंडेक्स में कौन सी रैंक है यह है तितीसमी रैंक है आप लोग को या लखना है कोच्छन 14 है रूपय 75 का सिक्का कब लांच किया गया था 75 रूपय का सिक करेंट हैं फिर में दो साथ पूराना भी करेंट है इस वीडियो में डाला जा रहे हैं तो आप लोग एक्सप्रेक्टर जीए के जो सीरी जा रही है उसको आप जरू देखिए पांच पांच पांचिए अप अपलोड देख लिजिए एक पांच आज साम को या कर्द सुब आप लोगो अप्लोड हो जाए, पार्ट 6, उसमें आप लोगो 27 के अधिक से अधिक करेंड पर करवा गया जाएंगे, Next question है, question number 15, question number 16 है, पाली उमरी गर अबार्ट 2020 किसे मिला है, यह जस्पी भुमरा को मिला है, किसे मिला है जस्पी भूरा को आप लोग क्या लखना है very very important question next question है मेरट अंदोलन कब सुरूआ मेरट अंदोलन कब सुरूआ 10 मई 857 को सुरूआ आप लोग क्या लखना है next question है question 18 वर्स 2020 में मदपरदेशी कौन सी वर्सगार्ट थी ये 65 वी वर्सगार्ट थी आप लोग को ध्यान लखना है next question question 19 इंडियन नेवी के दौराब बनाएगे एपी पी कीट का नाम क्या था क्या था वन रच्छक क्या था वन रच्छक आप लोग को याद लखना है very very important next question है question 20 मद्परदेश सरकार ने कोरोना वारेस के संबंध में कौसी योजना चलाई योद्धा कल्याड योजना चलाई आप लोग क्या दखना है एक करेंट रचका क्या question आप लोग को ध्यान रचना है आप लोग के ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए ज्यदा सेर कीजिए और आप लोग उसे फिर से बोलना चाहता हूँ जो लोग गलत कमेंट करनेंगे उनको ब्लाग कर दिया जागा चैनल पे बार बार वार वीडियो नहीं देख पाएंगे आप लोग सुधर जाएए सुधर ना है तो और चलिए मिलते हैं लेक्स वीडियो में